जो बातें मैं कह रहा हूँ, अगर उनमें कुछ दम, कुछ फौलाद समझ में आता है तो उसको अपनी ज़िंदगी में उतार लें, मेरा उद्देश्य पूरा हो जाएगा। और अगर वो फौलाद आप ज़िंदगी में नहीं उतार रहे हो और बस गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु कर रहे हो तो करते रहो, कुछ नहीं होना है। ये शिष्य इत्यादि बनना भी ना कई बार बड़े फरेब की बात हो जाती है कि हमारी ज़िम्मेदारी तो पूरी हो गई, हम क्या बन गए? शिष्य। आगे का कौन देखेगा? अब आगे गुरुजी देखेंगे ना। गुरुजी कुछ नहीं देख सकते यार, क्या देखेंगे? कुछ शेर लिखे थे मैंने बीस साल पहले, वो भी कल डायरी खुली तो सामने आए। मैंने लिखा था, मेरी तारीफ से गमगीन न करो मुझे, काबिल-ए-तारीफ़ मैं तुम्हें चाहता हूँ। मेरी तारीफ से गमगीन न करो मुझे, काबिल-ए-तारीफ़ मैं तुम्हें चाहता हूँ। बार बार बोलोगे आचार्य जी ये वो, तुम बोलोगे आचार्य जी महान है, आचार्य जी क्या है वो जानते हैं कि तुम जानते हो? बोलो। मैं जानता हूँ ना मैं क्या हूँ, तुम मुझे ही मेरे ही बारे में कुछ बताना चाहते हो। आचार्य जी महान है, अगर तुम ये बोल सकते हो आचार्य जी महान है, तो कल तुम ये भी बोल सकते हो कि आचार्य जी लफंगे हैं। अगर मैं ये मान लूँ तुम्हारे कहने से, तुम्हारे मुँह की बात कि आचार्य जी महान हैं, तो तुम कल ये भी बोल सकते हो आचार्य जी गधे घोड़े हैं, मुझे वो भी मानना पड़ेगा, मैं काहे को मानूं? और तुम्हें पता कितना है मेरे बारे में, तुम्हें अपने बारे में कितना पता है कि मेरे बारे में पता हो जाएगा? मुझे ये सब मत बताओ कि मुझे देख करके तुम्हें दिव्यता की अनुभूति होती है इत्यादि इत्यादि। तुम आईने में अपने आप को देखो, उससे तुम्हें दिव्यता की अनुभूति हो तो अच्छी बात है। मुझे देखकर जो अनुभूति होती है वो रातों रात बदल भी सकती है। हाँ, अपनी ज़िंदगी के बारे में ईमानदार रहो तो वहाँ कुछ मिलेगा जो बिल्कुल पक्का होगा, रॉक सॉलिड, वो नहीं बदलेगा। और लिखा था, मुझे बात करने से रोकते हो तुम, तुम बात कर सको यही बात चाहता हूँ। तो मतलब बात मेरे बारे में नहीं है, बात आपके बारे में है। आप बात कर सको ना तो कुछ बात बनी। हम्म।
और अंदाज तो बांका था बीस साल पहले भी। हम्म अभी बीस इक्कीस साल का छोकरा है जिसने लिखा है, उम्र काफ़ी हो गई थोड़ा ही ज़िंदा बचा हूँ। उम्र काफ़ी हो गई थोड़ा ही ज़िंदा बचा हूँ, पुण्य काफ़ी कर लिए कुछ पाप चाहता हूँ। और ये बात अभी भी लागू होती है, ठीक है। सीखा बहुत कम है, तालीम है अधूरी, इस घने जंगल में आदम ज़ात चाहता हूँ। यही चाहता हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। बार बार बात करता हूँ ना जंगल की, गोरिल्ला की, तो इस घने जंगल में आदम ज़ात चाहता हूँ, बस यही है। जहाँ तक मेरी बात है, मैंने सीखा वाकई बहुत कम है, वाकई तालीम अधूरी है। मुझे इस तरह का कोई मुगालता नहीं है कि मैं अवतार हूँ या जो कुछ भी कई बार आप लोग बोल जाते हैं, ना, बिल्कुल भी नहीं। जंगल से निकल आओ, गोरिल्ला से आदमी बन जाओ, यही बहुत बड़ी बात है। 2016 में ऋषिकेश में पहला मिथ डिमोलिशन टूर हुआ था, तो वहाँ जितने घूम रहे थे ऋषिकेश में, उन सबको एनलाइटनमेंट चाहिए था। वो सब वहाँ पहुँचते ही हैं, सब विदेशी, एनलाइटनमेंट एनलाइटनमेंट। तो मैंने पोस्टर छपवाया एक, इसमें लिखवाया फॉरगेट एनलाइटनमेंट, आगे बी ह्यूमन फर्स्ट। इस घने जंगल में आदम जात चाहता हूँ। छोड़ो ना एनलाइटनमेंट, आदमी तो बन जाओ। आज भी वही बात कह रहा हूँ, गोरिल्ला से इंसान बन जाओ बहुत है, एनलाइटनमेंट करोगे क्या? ख्याली पुलाव। हम्म तुम्हारी हसरत में बन ना पाऊँगा, तुम्हारी हसरतें मैं आबाद चाहता हूँ। मुझे अपनी हसरत मत बना लो, मुझे हसरत मत बनाओ, मैं भी मिट्टी का ढेला हूँ तुम्हारी ही तरह। अपनी हसरत उसको बनाओ जो आबाद कर देगा तुमको। तुम्हारी हसरत में बन ना पाऊँगा, तुम्हारी हसरतें मैं आबाद चाहता हूँ। मुझको अपनी हसरत बना लोगे तो बर्बाद हो जाओगे। मैं माने ये जो व्यक्ति बैठा है यहाँ, ये जो देह बैठी है, इसको बहुत महिमा मंडित मत करो। हम्म और इसमें जो पहला शेर है वो है, दायरों में बांध लो तुम जिंदगी मेरी, मैं बस एक दायरा अपना चाहता हूँ। उसी दायरे का नाम है प्रशांत अद्वैत फाउंडेशन। मैंने कहा पैदा हुए हैं तो हजार वृत्तों में तो बंधना ही पड़ेगा ना। वृत्त माने ही दायरा होता है, वृत्त दायरा, कि वृत्तियां तो अब रहनी ही रहनी है, जीवन भर रहनी है। जो पैदा हुआ है उसको रहेगी ही रहेगी, जन्म लिए का दंड है, जो जन्मे सो रोए। तो हजार दायरों में बांध लो तुम जिंदगी मेरी, मैं बस एक दायरा अपना चाहता हूँ। ये सब तो चलता ही रहेगा, जो देह का और वृत्तियों का विकारों का खेल है, उससे हट करके कुछ अच्छा भी कर लो, बस इतनी ख्वाहिश है। हम्म? तो कृपा करके पर्सनल ग्लोरिफिकेशन जैसा ना करें, ना किसी को करने दें। हिंदुस्तान ने देखिए इस बात का भी खूब खामियाजा भुगता है, और मत करिएगा। एक ताकतवर जिंदगी जिए आप, ठीक है, बस इतना बहुत है। और कुछ है क्या जिंदगी में पाने को, बताओ ना। आप कर लो बहुत बड़ी बड़ी बातें, ये सब बड़ी बातें लेकर के एक दिन सो जाओगे। हम्म? मिट्टी के हो, मिट्टी कोई जाना है, बीच में ये इतना क्या बखेड़ा और बहाना है। शांत सरल आजाद जीवन बिताओ, बहुत है, बाकी कुछ नहीं, ठीक है।